हेलो एंड welcome दोस्तों टू 5 Minutes Engineering. आज का वीडियो आगे बड़ा कमाल का होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज के इस वीडियो में भैया अपन जो है बात करने वाले हैं हैशिंग की इन ब्लॉकचेन। देखो यार, मैं आपको एक बात बताता हूँ, ये जो हैशिंग वाला फंडा है ना, ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में बार बार लगातार जोरदार तरीके से जो है इस्तेमाल किया जाता है। तो भैया ये हैशिंग को समझना पड़ेगा कि ये ब्लॉकचेन पर्सपेक्टिव से, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में ये हैशिंग के बारे में कौन-कौन सी डिटेल्स है जो आपको पता होनी चाहिए, वो सारी की सारी इस वीडियो के थ्रू मैं आप तक पहुंचाने वाला हूं। एज यूजुअल आपका कम से कम समय लूंगा, अपने तरफ से ज्यादा से ज्यादा कंटेंट डिलीवर करने की कोशिश मेरी इस वीडियो में रहने वाली है। भाई साहब सांस रुक गई थी। <laughs> तो चलो यार सुन, अभी शुरू करते हैं हैश के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे बात चल रही किसकी यार, ये देखो ये फंडा है हैशिंग, ठीक है। तो अब एक ब्लॉक लेते हैं यार, देखो इसके बारे में तो अपन देख चुके हैं, इस ब्लॉक को अपन पहले ही खोल के देख चुके हैं। उसके अंदर एक टर्म रहती है, एक फील्ड रहती है हैश करके, ओके। अब ये जो हैश वैल्यू है इसकी स्पेशलिटी क्या है, इसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या है कि भैया ये 64 कैरेक्टर लॉन्ग रहता है। ये जो हैश वैल्यू जनरेट होती है हर एक ब्लॉक के लिए, इसके सारी हैश वैल्यू की सारी कैरेक्टरिस्टिक्स मैं आज आपको बताने वाला हूँ, सारी डिटेल्स बताने वाला हूँ। तो सबसे पहला आप नोट डाउन कर लीजिए कि ये जो हैश वैल्यू है ना, जो हर एक ब्लॉक के साथ एसोसिएटेड होगी, जिसे अपन ब्लॉक हैश भी कहते हैं, तो वो 64 कैरेक्टर लॉन्ग होगा, 64 कैरेक्टर लॉन्ग। और इस कैरेक्टर में, मतलब ये जो 64 कैरेक्टर्स आपको दिखेंगे, उसमें जरूरी नहीं भैया कि सब सिर्फ आंकड़े ही हो, सिर्फ डिजिट्स ही हो, नहीं नहीं नहीं, it is alpha numeric. Alpha numeric मतलब क्या कि नंबर भी हो सकते हैं, that is digits हो सकते हैं, और साथ ही साथ अल्फाबेट्स भी हो सकते हैं। कहां से कहां तक? 0 से 9 और ए से एफ। कुछ समझ में आया? हेक्साडेसिमल, हेक्साडेसिमल, वही है भैया ये मामला, सिंपल वही मामला है, ज़्यादा कुछ मुश्किल नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे तो भैया ये समझ में आ गया, बट ये वैल्यू जनरेट कैसी हो रही है? ये आउटपुट है ना, सही बात है ना, ये आउटपुट है जो निकल रहा है, जो इस ब्लॉक को असाइन कर रहे हैं। इनपुट क्या है, किस बेसिस पे निकल रहा है, किस बेसिस पे डिसाइड हो रही है हैश वैल्यू? समझने वाली बात है, एक सवाल है, बड़ा सिंपल सा इसका उत्तर है यार। ब्लॉक में बहुत सारी और भी फील्ड्स होती है, जैसे कि नोट डाउन कर लीजिए भैया, यहाँ पे आपका ब्लॉक नंबर हो गया, पहला है, दूसरा है, तीसरा है, कौन सा ब्लॉक है भैया, ब्लॉक नंबर हो गया। उसके बाद आपका नॉन्स, इसके बारे में तो भैया बहुत डिटेल में चर्चा अपन ने की है जब अपन माइनिंग समझ रहे थे। नॉन्स एक नंबर होता है, ओके, ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर बन जाता है जब आपको हैश वैल्यू चाहिए होती है या कुछ you know बदलना है लाइक that. उसके बाद जो तीसरा आता है आपका सबसे इंपॉर्टेंट, एक कहते हैं ना गहने जैसे तिजोरी में होते हैं, वैसे ये जो गहने हैं ये आपका ट्रांजैक्शन डेटा है, ये आपका एक्चुअल डेटा है, इसको कुछ नहीं होना चाहिए भैया। तो ये जो डेटा है ये आपका यहाँ पे एक और फील्ड है जो कि इनपुट दिया जाता है, जिस बेसिस पे आपका हैश डिसाइड होता है, और साथ ही साथ प्रीवियस हैश, प्रीवियस हैश भी कंट्रीब्यूट यहाँ पे करता है to get a hash value as output, ठीक है। तो ये तो जान लिया, लेकिन भाई साहब ये सब किसे दिया जा रहा है? <laughs> ये सब किसे, मतलब यहाँ पे फाइनली कौन सा हैश फंक्शन लगाया जा रहा है ये तो बताओ यार। ये सब तुमने कहानी बता दी, हैश फंक्शन कौन सा है ये तो आप बताओ जरा हमको। चलो ठीक है अभी बताते हैं। अबे यार ये क्या गंद हो रखी है, ये मेरे टी शर्ट <laughs> थोड़ा टच हुआ नहीं कि भाई कलर छोड़ देता है ये। इसको अपने काम करते हैं भाई, गायब हो जा, आहा गायब हो गया भाई। चलो अब यहाँ पे मैं बात कर रहा था हैश फंक्शन की, कौन सा लगाते हैं भैया हैश फंक्शन, तो उसका नाम है शाह 256। नाम तो सुना होगा, सही बात है कि नहीं? नाम तो सुना होगा, शाह 256। ओके, वैसे शाह के बारे में अपन कुछ वीडियोस में पहले भी डिस्कस कर चुके हैं अलग-अलग सब्जेक्ट्स में। शाह मतलब क्या पता ही होगा, सिक्योर हैश एल्गोरिदम। कहने का मतलब है ये एक एल्गोरिदम है शाह 256। ओके, अब होता क्या है कि भाई ये सारी चीज़ें जो इसी, इसी को दी जाती है, मान लीजिए अपना एक डॉक्यूमेंट है, डेटा है, जो भी है, वो सारी चीज़ें इसे दी जा रही है। ओके, अब वो किसी भी साइज़ का हो, वो इसे यहाँ पे हम लोग दे रहे हैं, शाह 256 को यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं। और ये भाई साहब हमें क्या देते हैं आउटपुट में, ये हमें क्या देते हैं, ये सिंपली हमें वही 64 जो लेंथ लॉन्ग 64 कैरेक्टर लॉन्ग का एक हैश वैल्यू अपने को जनरेट करके दे देते हैं अल्फा न्यूमेरिकल वैल्यू वाला। तो ये तो भैया सारी बेसिक बातें हो गई। एक और डिटेल इसमें मैं जोड़ता हूँ, बड़ी मज़ेदार डिटेल है दोस्तों, जो आपको हैश के बारे में यहाँ पे पता होनी चाहिए इन ब्लॉकचेन, वो ये है कि यहाँ पे ये जो हैश है ना, ये एक तरीके से फिंगरप्रिंट की तरह काम कर रहा है ऑफ दिस रिस्पेक्टिव ब्लॉक। मतलब जैसे अगर मैं ब्लॉक हूँ तो मेरी ये हैश वैल्यू है, एक्चुअल में मैं पर्सन हूं तो मेरी यूनिक आइडेंटिटी मेरा फिंगरप्रिंट है। उसी तरीके से अगर ये ब्लॉक है, इसको अगर पर्सन की तरह देखें तो इसका फिंगरप्रिंट क्या निकल के आएगा, वो आएगी उसकी हैश वैल्यू। मतलब कहने का ये है कि हर एक हैश जो आपका, सॉरी, हर एक ब्लॉक जो है आपके उस ब्लॉक चेन में होगा, उसके हैश अलग अलग होगा। It will be having different different hash, हर एक ब्लॉक का डिफरेंट हैश, हर एक ब्लॉक का डिफरेंट हैश। इसी तरीके से भैया जो है काम यहाँ पे चलने वाला है। तो आपको यहाँ पे एक चीज़ याद रखनी है कि ये ट्रैफिक वन वे है भैया, ये टू वे नहीं है, टू वे नहीं है, ये सिर्फ वन वे चलता है। ये जो भी इसकी पॉसिबिलिटी जितनी भी हो सकती है ना, जो भी हो सकती है, ये सिर्फ वन वे में ही पॉसिबिलिटी जनरेट हो सकती है। कहने का मेरा एक सिंपल एग्जांपल मैं आपको देता हूँ। मान लीजिए ये फिंगरप्रिंट है, ये फिंगरप्रिंट मेरा आपके पास है, तो क्या उस फिंगरप्रिंट से आप पूरा का पूरा Shridhar Mankar तैयार कर सकते हो? मुश्किल है ना, मुश्किल क्या यार, इंपॉसिबल है भैया, ऐसा थोड़ी ना होता है, ये तो हो ही नहीं सकता। ठीक उसी तरीके से अगर आपके पास 64 कैरेक्टर लॉन्ग हैश वैल्यू है तो उससे आप जो गिवन इनपुट डेटा या डॉक्यूमेंट था वो जनरेट नहीं कर सकते। That is what I am trying to tell you, ठीक है। तो आई होप दोस्तों अभी यहाँ का नज़ारा थोड़ा आपको बेटर दिख रहा होगा, क्योंकि पहले यहाँ पे थोड़ा व्हाइट लाइट पड़ रहा था, लेकिन भाई यहाँ पे शब्द तो आपको पता ही था कौन सा लिखा हुआ है, शाह 256 ही था यहाँ पे, but I hope now it's clear, ठीक है। तो अगले पॉइंट पे बढ़ते हैं अपन। अब यहाँ पे एक चीज़ तो मैंने बता दिया कि ये वन वे ट्रैफिक है, यहाँ से ऐसे नहीं जाया जा सकता भैया, ये तो आपको बात समझ में आ गई होगी। अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जो नेचर होना चाहिए ना, यहाँ पे जो आपको हैशिंग में जो आपको नेचर दिखना चाहिए वो डिटर्मिनिस्टिक नेचर, डिटर्मिनिस्टिक बिहेवियर यहाँ पे आपको दिखना चाहिए। वो क्या होता है भाई साहब, उसको ज़रा मैं सिंपल करके आपको बताता हूँ, ठीक है। अबे यार ये अलग रंगोली यहाँ पे बन रही है यार, ये देखो, ये ये है ना, ये टच कर रहा है, ये अलग रंगोली यहाँ पे बन रही है भाई।
अरे ये भी बच गया, गायब हो जाओ। हाँ, तो मैं क्या कह रहा था भैया, डिटर्मिनिस्टिक नेचर, डिटर्मिनिस्टिक बिहेवियर जो है वो यहाँ पे शोकेस किया जाना चाहिए। मतलब क्या कि मान लीजिए यार यही एल्गोरिदम है, यही जो अपना शाह 256 वाला मामला यही है। इसको मैंने क्या किया, एक डॉक्यूमेंट दिया, एक डाटा दिया, लेट से डी वन दिया, लेट से डी वन दिया, एक कोई डेटा हो सकता है, डॉक्यूमेंट हो सकता है। उसने मुझे एक उसकी रिस्पेक्टिव हैश वैल्यू जनरेट करके दी, यही नेचर की, सेम वही नेचर की मुझे जो है एक हैश वैल्यू एच वन जनरेट करके दे दी। हम्म, अब कुछ देर बाद, कुछ समय बाद मैंने इसी एल्गोरिदम को, ये जो यहाँ मेंशन किया है सेम एल्गोरिदम को मैंने दे दिया वापस से डी वन, वापस से डी वन दिया है मैंने, तो उसने मुझे जो हैश वैल्यू देनी चाहिए वो एच वन ही चाहिए, मेरे को एच वन ही माँगता है, कुछ और नहीं माँगता है। थोड़ा सा भी उस हैश वैल्यू में मुझे चेंज नहीं माँगता है, क्योंकि भाई जब मैंने इनपुट में चेंज नहीं किया, तुम आउटपुट में काहे चेंज कर रहे हो। तो ये डिटर्मिनिस्टिक नेचर जो है यहाँ पे आपको दिखाई देना चाहिए। बात आपको समझ में आ रही है? That is the one thing that you should understand. और साथ ही साथ, इसके साथ ही साथ एक और चीज आपको समझ में आनी चाहिए, एक और चीज आपको समझ में आनी चाहिए कि अगर आपके गिवन इनपुट में थोड़ा सा भी, थोड़ा सा भी, इतू सा, जस्ट इतू सा, ओके, एवढंसं, बराबर मराठी में बोलते हैं, अरे एवढंसच, तो एवढंसं पण जर चेंज असलं, आई मीन अगर थोड़ा सा भी अगर चेंज यहाँ पे होगा, ओके, तो आपकी हैश वैल्यू अलग होनी चाहिए। It should be different, it must be different, because it is the necessity, it is the necessity, होना ही चाहिए भैया, ठीक है। तो दोस्तों just to maintain a simplicity, एक जस्ट छोटा सा एग्जांपल मैं यहाँ पे लेता हूँ। मान लीजिए यहाँ पे जो डेटा है वो एक्स वाई जेड है, समथिंग एक्स वाई जेड यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे आपने डी टू दे दिया। अब देखो अलग है, एक्स वाई ए दे दिया, मतलब यहाँ पे वो सेम नहीं है, it is, it is changed. मतलब यहाँ आपको दिख रहा होगा यार ये तो तीन ही लेटर है, तो ऑब्वियसली यार डेटा तो आपका ये जो हैश वैल्यू वो तो अलग दिखनी है आपको, सही बात है कि नहीं। बट, बट यहाँ एक और बात मैं आपको बता दूँ, रियल लाइफ सिचुएशन में ऐसा नहीं होता। मैंने क्या बोला, सिंप्लिसिटी मेंटेन करने के लिए मैं एक छोटा सा एग्जांपल आपके सामने ले रहा हूँ। एक्चुअल में बहुत बड़ा डेटा होता है, बहुत बड़ा डॉक्यूमेंट होता है जो भी आपकी इस हैश वैल्यू को दिया जाता है। तो यहाँ पे अगर छोटा सा भी, बारीक सा भी अगर चेंज यहाँ पे होगा तो वो एज अ डिफरेंट डॉक्यूमेंट ही ट्रीट किया जाना चाहिए, डिफरेंट डेटा ही ट्रीट किया जाना चाहिए, उस हिसाब से डिफरेंट एच टू ही जनरेट होना चाहिए, मतलब समथिंग अदर देन एच वन। ऐसा नहीं होना चाहिए कि भैया आपने डी वन दिया, डी टू दिया और दोनों केसेस में भाई एच वन ही जनरेट हो रहा है, ये गलत बात है, ये गलत बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए। Okay, so these are all the things that I wanted to deliver regarding the topic hashing in blockchain. तो आई होप दोस्तों आपको इस वीडियो के जरिए बहुत सारी चीजें समझ में आ गई होंगी, अच्छी लगी होंगी। अगर आपकी मदद हो गई होगी दोस्तों तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, उससे भी ज्यादा जरूर इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ। थैंक्स अ लॉट दोस्तों फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।